देखिए, मल्टीपल एजेंसीज यहाँ पर मौजूद है, एनआईए की टीम यहाँ पर मौजूद है, इंटेलिजेंस ब्यूरो की टीम मौजूद है, दिल्ली पुलिस की anti terror unit special cell यहाँ पर मौजूद है और एनएसजी की टीम यहाँ पर आई थी। ये वो टीम है जो एक्सप्लोसिव एक्सपर्ट है, जो सामने जहां पर विस्फोट हुआ वहां से सैंपल कलेक्ट किए गए हैं और उनको देखिए बाकायदा रखा जा रहा है। जो सैंपल कलेक्ट किए गए थे उनको अब रखा जा रहा है और ये फॉरेंसिक एग्जामिनेशन के लिए भेजा जाएगा। सबसे पहले जब ब्लास्ट की जानकारी मिली तो दिल्ली पुलिस की टीम पहुंची थी यहां पर। उसके बाद जो दिल्ली की फॉरेंसिक टीम है वो यहां पर पहुंची। आ, जो वॉल जहां पर ये ब्लास्ट हुआ उसके बाद वॉल क्रैक हुआ और कुछ छेद भी हुआ, वहां से एविडेंस कलेक्ट किए गए। जो कुछ मिट्टी थी वो वहां से एग्जामिनेशन के लिए उठाई गई। ब्लास्ट के बाद कई जगह पर व्हाइट पाउडर बिखरा हुआ था, वो भी सैंपल के तौर पर कलेक्ट किया गया। उसके बाद एनएसजी की टीम आपको सामने दिखाई दे रही है आशुतोष, जिनके पास ये डॉग्स है। इनकी डॉग्स, ये डॉग्स की क्षमता ये है कि स्मेल इनकी ज्यादा है, यानी सूंघने की क्षमता ज्यादा है। इस वजह से आसपास के जो इलाके हैं उनको खंगाला गया। अब जरा ये देखिए कि सामने की तरफ ये सीआरपीएफ इसके स्कूल की दीवार है और ठीक इसके सामने एक चौड़ी सड़क है। मैं आपको ये दिखाना चाहूंगा, ये चौड़ी सड़क है और सड़क के ठीक सामने दुकानें हैं। इन दुकानों पर भीड़ भाड़ रहती है। गनीमत ये रही कि सुबह के वक्त ये धमाका हुआ, वरना अगर शॉप पर भी लोग आते हैं तो दूसरी तरफ भी गाड़ियां खड़ी होती हैं, भीड़ भाड़ रहती है, कैजुअलिटी हो सकती थी। राहत की बात यह है कि इस धमाके में किसी को चोट नहीं लगी, लेकिन जांच से जुड़े अधिकारियों ने आज तक को एक बात बताया है कि ये धमाका बहुत मुमकिन है कि दहशत फैलाने के लिए, मैसेजिंग के लिए किया गया हो, क्योंकि धमाके के लिए सीआरपीएफ यानी अर्धसैनिक बल के स्कूल के दीवार का इस्तेमाल किया गया। यानी जो भी धमाका करना चाहते हैं वो दरअसल पैरामिलिट्री फोर्सेस को मैसेज देना चाहते हैं, क्योंकि अगर क्या नुकसान भारी पहुंचाना होता तो दीवार के ठीक सामने ये शॉप है, यहां पर भी बम को रखा जा सकता था। इस मामले में दिल्ली पुलिस ने एक्सप्लोसिव एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज की है और कुछ देर बाद, बहुत मुमकिन है कि देर शाम तक इस पूरे मामले की जांच दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल को दी जाएगी, जो एंटी टेरर के मामलों में एक्सपर्ट है। स्पेशल सेल के कई अधिकारी यहां पर पहुंचे थे, उन्होंने भी मौके का मुआयना किया। उसके बाद एनएसजी की टीम जो यहां पर आई है वो यहां पर पहुंची। न सिर्फ एनएसजी की टीम ने सैंपल कलेक्ट किया, बल्कि जो ये ऑफिसर है, जो एनएसजी के कमांडो है, वो सामने की तरफ बार बार देख रहे हैं। और ये वो शॉप्स है, ये वो जगह है जहां से कई एविडेंस मिल सकते हैं। यानी यहाँ सीसीटीवी फुटेज को खंगाला जाएगा, उससे ये पता चल जाएगा कि अगर कोई संदिग्ध व्यक्ति यहाँ पर आया होगा, खासतौर से ये बॉम्ब रखने के लिए, तो उसको आइडेंटिफाई किया जा सकता है, उसको जीरो इन किया जा सकता है। लेकिन रविवार का दिन सीआरपीएफ की दीवार और धमाका, सीधा सीधा ये मैसेज देने की कोशिश की जा रही है। व्हाइट पाउडर भी मिला है जिसका सैंपल कलेक्ट किया गया है। धमाके के बाद वो पाउडर बिखरा पड़ा था, इस वजह से उसको साजिश का पाउडर भी माना जा रहा है। इसमें एक्सप्लोसिव का इस्तेमाल किया गया। और तभी मैं आपको बताऊं कि दिल्ली पुलिस, जो रोहिणी थाने की पुलिस है, उसने एक्सप्लोसिव एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज की है। यानी ये बात साफ हो जाती है कि ये जो धमाका हुआ था ये बम धमाका था, ये क्लियरिटी सामने आ चुकी है। क्या ये आईईडी धमाका था? इम्प्रोवाइज एक्सप्लोसिव आईईडी का इस्तेमाल किया गया था, इम्प्रोवाइज एक्सप्लोसिव डिवाइस का इस्तेमाल किया गया था और फिर ये धमाका किया गया, इसकी तफ्तीश की जाएगी। एनआईए के अधिकारी जो यहां पर पहुंचे थे वो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारियों के साथ बातचीत कर रहे हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं। इसी वजह से जब एनआईए के अधिकारी और दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल के अधिकारियों ने जो बातचीत की, वहां के सूत्रों ने हमें बताया कि ये जो धमाका है ये एक मैसेजिंग है, ये मैसेज देने की कोशिश की गई है और इस वजह से सीआरपीएफ जो अर्धसैनिक बल है, जो कई फ्रंट पर लड़ाई लड़ती है, उस वॉल का इस्तेमाल किया गया और धमाका किया गया और जोरदार धमाका हुआ। दीवार न सिर्फ क्रैक हुई बल्कि मेरे पीछे जो दुकानें दिख रही हैं, इस, इस ये दुकानें भी क्षतिग्रस्त हुई हैं।